हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। Uttar Pradesh PCS 2018 की प्री परीक्षा सवालों के घेरे में तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नहीं लाइक, सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूले। तो क्या है पूरा मामला? तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी की ओर से आयोजित पीसीएस 2018 की प्रारंभिक परीक्षा भी सवालों के घेरे में है। आरोप है कि परीक्षा के 28 ओएमआर कॉपियाँ आयोग को डाक से भेजे जाने के बजाय सीधे पर्यवेक्षक के माध्यम से उपलब्ध कराई गई, वह भी परीक्षा के चार दिनों के बाद। हालाँकि आयोग की ओर से इन आरोपों को खारिज करते हुए इसे दुष्प्रचार बताया है। सूत्रों का कहना है कि सीबीआई टीम ने आयोग में जांच के दौरान पीसीएस 2018 में यह गड़बड़ी पकड़ी है। हालाँकि सीबीआई आयोग की जिन परीक्षाओं की जांच करे उसमें दायरे में पीसीएस 2018 की परीक्षा शामिल नहीं है, लेकिन सूत्र बता रहे हैं कि कुछ अभ्यर्थियों ने सीबीआई के समक्ष अपनी शिकायत दर्ज कराते हुए पीसीएस 2018 में गड़बड़ी के गंभीर आरोप लगाए हैं। आरोप है कि शाहजहांपुर के एक केंद्र में द्वितीय सत्र परीक्षा में तीन सौ बाईस ओएमआर कॉपियाँ का प्रयोग हुआ था, लेकिन आयोग को परीक्षा वाले दिन 311 ओएमआर कॉपियाँ डाक के माध्यम से भेजी गई। बाकी ग्यारह ओएमआर कॉपियाँ वहाँ के पर्यवेक्षक ने चार दिन बाद आयोग को रिसीव करवाई। इसी तरह लखनऊ के एक केंद्र में द्वितीय सत्र में प्रयुक्त ओएमआर कॉपियों में सत्रह ओएमआर चार दिन बाद पर्यवेक्षक ने आयोग को रिसीव कराई। आरोप लगाए जा रहे हैं कि बाद में रिसीव कराई गई ओएमआर कॉपियों में गड़बड़ी की गई है। सूत्रों के मुताबिक जिन संदिग्धों ने यह काम किया है, सीबीआई ने उनसे पूछताछ की है। हालाँकि आयोग के सचिव जगदीश का कहना है कि आरोप निराधार, अगर ऐसा होता तो सीबीआई उन्हें जानकारी देती। जो आरोप लगा रहे हैं वे साक्ष्य भी प्रस्तुत करें। यह सब दुष्प्रचार है और आयोग को बदनाम करने की साजिश है। आयोग कर्मी तलब हुई पूछताछ, छुट्टी के दिन भी सीबीआई कैंप कार्यालय में दिन भर रही हलचल। रविवार का साप्ताहिक अवकाश होने के बावजूद सीबीआई के गोविंदपुर स्थित कैंप ऑफिस में दिन भर हलचल होती रही। सीबीआई ने कैंप ऑफिस में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के कुछ कर्मचारियों को तलब किया था। इनसे सीबीआई ने पूछताछ की, साथ ही अभ्यर्थियों के बयान दर्ज करने का सिलसिला भी जारी रहा। इस दौरान अभ्यर्थियों ने परीक्षा में गड़बड़ी संबंधी कई महत्वपूर्ण साक्ष्य सीबीआई को सौंपे। सूत्रों के मुताबिक आयोग की परीक्षा में हुई गड़बड़ी को लेकर सीबीआई का शिकंजा लगातार कसता जा रहा है और इस बार सीबीआई ने सख्ती से पूछताछ शुरू कर दी है। एपीएस 2010 में गड़बड़ी के सबूत सीबीआई को पहले ही मिल चुके हैं। सो अब इस गड़बड़ी के लिए जिम्मेदार लोगों को चिन्हित किया जा रहा है ताकि उन्हें उन पर शिकंजा किया जा सके। इसके साथ ही पीछे 2015 में गड़बड़ी को लेकर सीबीआई ने आयोग जिन अज्ञात अफसरों और जिन बाहरी अज्ञात लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। यही वजह है कि सीबीआई ने पूछताछ का सिलसिला तेज कर दिया है।
कभी तो आयोग तो कभी कैंप कार्यालय में यूपी पीएससी के संदिग्ध कर्मचारियों से पूछताछ की जा रही है। तो पूरा मामला जो है वो यूपीपीएससी से है, इसमें ओ एम आर सीट है जो कि तो कहीं ना कहीं धांधली की ओर इशारा कर रहा है। लेकिन सीबीआई के समक्ष अगर सबूत सौंपा गया है तो निश्चित रूप से जो कि जिसकी जांच होनी चाहिए, क्योंकि चार दिन बाद ओ एम आर कॉपियाँ भेजना जाना ये कहीं से भी तर्कसंगत नहीं है, किसी भी आधार से ये सही नहीं है। और आयोग को इस मामले में, हालांकि आयोग का कहना है कि सब दुष्प्रचार है और सबूत दिखाने की बात कही गई है, लेकिन बिना निराधार के इन चीज़ों को आना बाहर तो इससे प्रतीत होता है कहीं ना कहीं है जो कि पी से दो हज़ार अठारह भी संदेह के घेरे में है। तो हर राज्य लोक सेवा आयोग के अनुसार पी इस पर भी आरोप बहुत तेज़ी से लग रहे हैं। अब देखना है कि कितनी सच्चाई है और कितनी इसमें, तो ये सीबीआई को जांच करनी चाहिए। तो इसी खबर के साथ धन्यवाद।